आज हम लोग कोकोनाट वाटर याने नारियल के पानी के बारे में बात करेंगे नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है एम इसलाम और स्वागत है आपका इस एट्यूप चैनल पर दोस्तो आज कल हम लोग गर्मी का मौसम में अपना प्यास बुजाने के लिए soft drink का इस्तेमाल करते हैं जैसे की cold drinks, fruit juice यहां तक की freeze का ठंडा पानी भी पी लेते हैं इससे हमारे सरीर को नुकसान पहुंचता है इसके जगा अगर हम लोग नारियल का पानी पीते हैं तो हमारे सहत को काफी फाइदे पहुंचेगी लेकिन नारियल का पानी क्यों पीना है? दोस्तो एक गलास नारियल का पानी जो करीब 250 ml होगी इसमें शरीफ 45 क्यलोरी पाये जाते हैं इसके अलाबा इसमें विटामिन C, फाइवर और भरपूर मातरा में मिनारेल्स जैसे कि केलसियम, पोटासियम, मेगनेसियम, सोडियम और मेंगानीज पाये जाते हैं और इसमें एंटियोक्सिदेन भी काफी मातरा में होते हैं दोस्तो नारियल का पानी कई तरह से हमारे सहत को फाइदा पहुचाता है नमबर एक, नारियल का पानी बजन घटाने में मदद करता है अगर आप अपना बजन घटाने के बारे में सोच रहे हैं, तो अपने डायेट में आप नारियल का पानी को रख सकते हैं क्योंकि नारियल का पानी में कैलोरी की मात्रा बहुत कम होती है, इसके अलाबा इसमें फाइबर मौजूद होते हैं, जिसके कारण लंबे समय तक आपको भूख का एसास नहीं होता है, और आपकी कैलोरी इंटेक कम होने के बज़े से आपका बजन घटने लगता है. नारियल का पानी डाइबिटीस के मरीज के लिए भी अच्छे होते हैं, अगर डाइबिटीस का पीमारी में कोई नारियल का पानी सेबन करता है, तो उसका बलाट सुगा लेवल कम होता है, इसके अलाबा भी नारियल का पानी का जो गलाइसेमिक इंडेक्स है, और बेहती कम है, स्रिप 3 है कोई भी food का अगर glycemic index कम हो तो diabetes का मरीज के लिए अच्छा माना जाता है नमबर 3, नारियल का पानी हमारे blood pressure को भी control करता है अगर hypertension याने high blood pressure का मरीज हर रोज नारियल का पानी से बन करते हैं तो इसमें मौझूद potassium blood pressure को control करने में मदद करता है नमबर 4, नारियल का पानी हमारे digestion system को भी मजबूत करता है दोस्तो नारियल का पानी पिने से पाचन तंत्र मजबूत होता है और कई ऐसे पाचन तंत्र related बीमारी है जैसे कि cups, constipation ये सब बीमारी में भी रहात मिलती है क्योंकि इसमें fiber मौझूद होते हैं जो cups से रहात देती है नमबर 5, नारियल का पानी हमारे heart को भी मजबूत करती है ऐसे भी नारियल का पानी पिने से blood pressure control रहता है और इसमें मौझूद मेंगानीज और fiber हमारे cholesterol level को कम करने में मदद करता है जिसके कारान लंबे समय तक heart स्वस्त रहता है नमबर 6, अगर किसी ब्यक्ति नारियल का पानी पिता है तो उसका kidney में stone होने का खतरा बहुत कम हो जाता है क्योंकि हमारे kidney में calcium oxalate नमक एक किसम का crystal form होता है इसे kidney stone भी कहा जाता है अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिते हैं यहां तक कि नारियल का पानी पिते हैं तो इससे crystal form होना कम हो जाता है और पत्थर जमने से रोकता है नमबर साथ नारियल का पानी हमारे पूरे सरीर से toxin को release करता है दोस्तो अगर आप detox drink के बारे में सोच रहे हैं तो हर सुबा आप नारियल का पानी पी सकते हैं क्योंकि नारियल का पानी में antioxidant काफी मातरा में होता है पूरे सरीर से toxin को release करने के साथ साथ हमारे सरीर में जो three radicals जमते हैं जिसके बज़े से oxidative stress होता है और कई ऐसे घातक बिमारी इसके बज़े से हमारे सरीर को घिनने लगता है अगर आप नारियल का पानी पीते हैं तो ऐसे कई गंबीर बिमारी से बस सकते हैं अगर आप थकान महसूस कर रहे हैं और तनाव का सामना कर रहे हैं तो ये glass नारियल का पानी पिने से आपको fresh महसूस होगी और आपका stress लेवल कम होगा दोस्तो अगर आप नारियल का पानी कम पीते हैं तो जरूर जादा से जादा पिये क्योंकि इतना सारा फाइदे के बारे में जानने के बाद आपको जरूर नारियल का पानी पीना चाहिए दोस्तो अब तक हम लोग नारियल के पानी के फाइदे के बारे में जाने हैं अब हम लोग नारियल के पानी के नुकसान के बारे में भी जानेंगे अगर किसी बैक्ती को किड्नी का विमारी है तो नारियल का पानी बिल्कुल से बनना करे क्योंकि नारियल का पानी में पोटासियम का मात्रा जादा होता है जिसके कारण किड्नी के मरीजयों को दिखत हो सकती है दोस्तो वीडियो अगर पसंद आया तो जरूर लाइक करें और दोस्तों में स्यार करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले आज के लिए इहीं तक धन्नवाद